अयोध्या के कारसेवकपुरम में राम भक्तों के लिए निरंतर भोजन का प्रबंध भी किया जाता है और बड़ी संख्या में लोगों को कारसेवकपुरम में भोजन कराने का कई वर्षों से कार्य किया जा रहा है। वहीं मंदिर निर्माण कार्य शुरू होने से श्रद्धालुओं की संख्या भी बढ़ती जा रही है, जिसको लेकर कारसेवकपुरम में बड़ी मात्रा में भोजन प्रबंध हो सके, इसके लिए ऑटोमेटिक रोटी मेकर मशीन का मशीन को दान में दिया गया है। बता दें कि ब्लेड रनर पवन कुमार फाउंडेशन हैदराबाद से आए चल्ला श्रीनिवास शर्मा ने ऑटोमेटिक रोटी मेकर मशीन को दान में दिया है, जिसकी कीमत छह लाख पचास हजार रुपए बताई जा रही है, जिसे राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के ट्रस्टी डॉक्टर अनिल मिश्रा ने वैदिक रीति रिवाज से पूजन कर कारसेवकपुरम में ऑटोमेटिक रोटी मेकर मशीन को स्थापित किया है।
ये श्रीनिवास जी आंध्रा से सब परिवार आए हैं। बहुत दिनों पहले जब ट्रस्ट की घोषणा हुई थी, उसके बाद भी आपका आना हुआ था। इन्होंने एक चांदी की ईंट एक किलो की भेंट किया था। उसी समय कहा था कि यहाँ भक्तों को भोजन आदि ठीक से मिले, इसकी व्यवस्था हम करेंगे। तो फिलहाल उन्होंने एक रोटी मेकर, रोटी बनाने की मशीन है, वेजिटेबल कटर है, सब्जी काटने की मशीन है और सब्जी, दाल, रोटी आदि गर्म बना रहे उसके लिए एक स्टोर है। उन्होंने आज ले आकर के स्वयं भेंट किया है, मिस मैकेनिक साथ में ले आए हैं, उसको इंस्टॉल करके उसका डेमोन्स्ट्रेशन दिया है।